केंदर सरकार द्वारा कंडागार से कुफरी वायाचायल को नेशनल हाईवे बनाने की घोशना को रद्द करने की मांग उठ रही है यहां की लोगों का कहना है कि इस मार्ग पर कई पेड़ हैं जो इस पहाडी क्षेत्र की खूबसूर्थी को बढ़ाते हैं ऐसे में यदि यहां नेशनल हाईवे बनता है तो हजारों पेड़ों की बली चड़ जाएगी जिससे यहां पर्यावरन को नुकसान पहुंजेगा केंदर सरकार द्वारा कंडागार से कुफरी वायाचायल को नेशनल हाईवे मार्ग बनाने की जो घोशना की गई थी उसको लेकर चायल क्शेतर के लोगों ने इस मार्ग को ना बनाने की केंदर सरकार से गुहार लगाई है क्शेतर के लोगों की मांग है कि कंडा घाट कुफरी वायाचायल मार्ग को नेशनल हाईवे बनाने की केंदर सरकार ने जो घोशना की थी उसके बदले इस मार्ग पर जहां मार्ग तंग है उसे चोड़ा किया जाए ताकि इस मार्ग के किनारों पर लगे सेंकलो पेड़ों को कटने से बचाया जा सके और प्रयाटन नगरी चाइल की सुंदरता को कोई ग्रहेंड न लगे कंड़क हाट कुफरी चाहल हाईवे की जो नोटिफिकेशन हुई है हम उसको उस रोड के को जो है हाईवे वो नहीं बनना चाहिए क्योंकि चाहल जो एरिया है वो टुरिस्ट डेस्टिनेशन है और यहां पे जो है सारा फॉरस्ट एरिया है सारी ग्रिनरी है जिसकी वज़र स कि तूरिस्ट यहां पे चाहल को देखने के लिए आते हैं और यह रात या दो रात का उनका स्टे होता है जिसकी वज़र से यहां पर सारे वोटल सुगेरा चल रहे हैं जो यह रोड के साथ के जितने भी पेड़ है जो चाहल से लेके और कुफरी तक वह सारे कटेंगे और पर हमारी यह मांग है कि जो यह कंड़ागाट से लेके कुफरी तक का रोड है उसको जो है उसको तोड़ा-फोड़ा कर दिया जाए जिसकी वजय से जो है जो ट्रैफिक जैम है और जो सारी प्रापलम है इहां पर क्नेक्टिविटी की वो थोड़ी सुदरी जा सके जो चैल में यह नहीं बनना चाहिए क्योंकि यह नहीं बनना चाहिए भौत हराबरा जंगल है क्योंकि अजया है क्यों परेशाइ लोग अधड़ के लिए जिस्टर जेनल को जो आज की अजया दरूरी चीजिज़ें कुछ वोड है जो तंग है जहां कुछ परेशाशनी एंट्रोप लोगों को आज जो हो सोटी हो जाय को जो जाया है यह ब्रोडन सिटी चैनल के लिए कंडा घाट से ललित वर्मा की रिपोर्ट